तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले हम लोग समझते हैं SSC Delhi police head constable ministerial exam syllabus. देखिए, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का जो जॉब होता है सबसे शानदार जिसको हम लोग बोल सकते हैं वो होता है। नाम का ही ये हेड कांस्टेबल होता है, लेकिन इसका जो जॉब जो होता है वो बिल्कुल ऑफिशियल होगा और आप लोग का जो ये जॉब है बिल्कुल सटीक और परफेक्ट आपके बैठने वाले हैं। इस वीडियो में देखिए हम बात करने वाले हैं, तो सबसे पहले देखिए सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसके टेस्ट ऑफ एग्जाम यहाँ पे देख सकते हैं। फर्स्ट नंबर पे computer based examination by SSC जो कि कंडक्ट करवाएगी, ये आपके 100 मार्क्स के होने वाले हैं। नेक्स्ट बात करें आपके तो physical endurance and measurement test PE जिसको या MT बोलते हैं, ये दिल्ली पुलिस के द्वारा लिया जाएगा। ये सिर्फ आपके क्वालिफाइंग नेचर का है। थर्ड नंबर पे बात करें तो ये typing test on computer by Delhi police. तो देखिए दिल्ली पुलिस के द्वारा ही आपको क्या किया जाएगा, यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा जो कि 25 मार्क्स के आपके रहने वाले हैं और इनका जो मार्क्स है वो मेरिट लिस्ट में आपके जुड़ेंगे। थर्ड बात करें आपके तो computer formatting test by Delhi police, ये क्वालिफाइंग नेचर का है। तो देखिए कंप्यूटर में कुछ सॉफ्टवेयर्स आते हैं जैसे MS Excel हो गया, ठीक है, ये टक्स पेंट हो गया, तो ये सारे कुछ जो ऐप्स हैं जो फंक्शन है उसके बारे में आप लोग बस बेसिक डिटेल्स भी अगर आप लोग जानते हैं तो बिल्कुल इसमें क्वालिफाइंग हो जाएंगे और इसमें क्वालिफाइंग की 100% हम गारंटी लेते हैं। लेकिन अभी जो मेन है वो क्या है, ये 100 मार्क्स का जो एग्जाम है इसको क्वालिफाइंग करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप सभी को पता होना चाहिए कि इसका कट ऑफ अच्छा स्टैंडर्ड लेवल का रहता है। अब देखिए इसमें बात करें, all candidates male and female shall be put through a computer based examination of 1.5 hour। तो आपके देखिए 90 मिनट्स दिए जाएंगे। Duration to be conducted at different centres, अलग अलग सेंटर पे इसका एग्जाम लिया जाएगा। The computer based examination will consist of one objective type, ठीक है, one objective type paper containing 100 questions carrying 100 marks। 100 question आपके 100 मार्क्स के होने वाले हैं। There will be negative marking of 0.50, ठीक है, तो इसका जो निगेटिव मार्किंग है वो 0.50 marks for each wrong answer पे आपके मिलने वाले हैं। तो इसका जो निगेटिव मार्किंग है वो दोस्तों बहुत ही धांसू है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे। अब देखिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करें तो the question paper for computer based examination will cover the following subjects. तो ये देख सकते हैं कुछ इस प्रकार आपके यहाँ पे दिए गए हैं। यहाँ पे सब्जेक्ट देख सकते हैं। पार्ट 1 में आपके जनरल अवेयरनेस रहने वाले हैं जिसमें कि 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स के। नेक्स्ट बात करें यहाँ पे तो वो मैथमेटिक्स आपके रहने वाले हैं, ठीक है, अर्थमेटिक स्किल्स 20 क्वेश्चन आपके यहाँ पे 20 मार्क्स के रहने वाले हैं। और दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पे बात करें, देख सकते हैं पार्ट सी में जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग की बात करें तो 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के आपके रहने वाले हैं। इंग्लिश लैंग्वेज की बात करें तो 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के आपके रहने वाले हैं। अब paper E computer fundamental MS Excel जो कि यही आपके बेसिक जो हैं वो उनमें ये भी पूछा जाएगा। तो ये आपके 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स के रहने वाले हैं। और इसमें जितना दिया गया है सॉफ्टवेयर, ठीक है, जो भी फंक्शंस दिए गए, इसी से आपको कंप्यूटर पे चेक किया जाएगा कि MS Excel आपको चलाने आता है या नहीं, MS Word आपको यूज करने के लिए आ रहा है या नहीं, इंटरनेट आपको यूज करने के लिए आ रहा है या नहीं। तो देखिए यही सारा आपको यहाँ पे देखा जाएगा। तो यहाँ पे 100 क्वेश्चन और 100 मार्क्स का आपका हो गया। इसमें जो निगेटिव मार्किंग है दोस्तों सबसे धांसू जिसे आप लोग बोल सकते हैं, तो आप लोग देख सकते हैं 0.50 का निगेटिव मार्किंग है, that means 1/2। आपके दो गलत पे ही एक मार्क्स कट जाएंगे। तो इसको आप लोग बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, जितना आपको आता है सही सही क्वेश्चन ही आप लोग अटेम्प्ट करिएगा। अब देखिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करें तो नीचे आप लोग देख सकते हैं Delhi police indicative syllabus for the computer based examination. तो देखिए इसका सिलेबस जो जनरल है, इसके बाद चलिए हम स्ट्रेटजी के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंस में, तो वही जैसा कि आप लोग कभी अगर MTS या CHSL का दिए होंगे तो उसी का बस कंप्यूटर जो है उसको थोड़ा सा यहाँ पे ऐड किया गया। आप लोग अगर इतना पढ़ लेते हैं तो 110 आउट ऑफ 10 आपके आ जाएंगे। ये मात्र आपका 4 घंटे का सिलेबस है। जी हाँ दोस्तों, ये मात्र आपके 4 घंटे का सिलेबस है। आप लोग क्या करिए कि क्रोम ब्राउज़र में सर्च करिएगा, आपके पास अगर फ़ोन है तो ठीक है, अदरवाइज आप लोग क्रोम ब्राउज़र में सर्च करिएगा, ठीक है, कंप्यूटर फंडामेंटल्स जैसे ही सर्च करिएगा तो एक PDF आता है, ठीक है, उसे अगर आप लोग पढ़ लेते हैं वो आप लोग 4 घंटे में पढ़ सकते हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, रटना नहीं है, आप लोग सिर्फ एक बार पढ़ भी लेंगे आप उसको सारा, तो वहाँ ऑप्शन देखने के बाद खुद ऑटोमेटिक आपसे सही हो जाएगा। इसमें आप लोग 10 में आप लोग 9 नंबर आसानी से ला सकते हैं बस 4 घंटे पढ़ के। तो देखिए यहाँ पे अब हम लोग चलिए स्ट्रेटजी के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे अब अगर स्ट्रेटजी के बारे में जानें तो यहाँ पे आप लोग देखिए, अब देखिए बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं कि बोलते हैं हम 15 घंटा पढ़ रहे हैं, 16 घंटा। देखिए ये डिपेंड नहीं करता है, आपके बस ये डिपेंड करता है कि लास्ट में आप कितने घंटे पढ़ रहे हैं, ठीक है, और क्या पढ़ रहे हैं। अब देखिए जो हमें एग्जाम में पूछा जाएगा हमें बस वो पढ़ना है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, मोटा मोटा बुक निकाल के शुरू से पढ़ना शुरू करते हैं और उनसे कंप्लीट ही नहीं हो पाता है। लेकिन आपको यहाँ पे सिर्फ क्या करना है कि क्वालिफाइंग करना है और अच्छे मार्क्स लाना है। तो देखिए सबसे पहले आप लोग क्या करिए कि वही डाउनलोड करके, या अगर वो भी नहीं हो सकता है तो एक लूसेंट का आता है, वो भी अगर आप लोग पढ़ लीजिएगा तो इसमें 9 मार्क्स तो आपको ईजिली यहाँ पे आ जाएंगे मात्र 4 घंटे में। तो ये समझ में आ गया। अब देखिए इंग्लिश की बात करें, ठीक है, तो सबसे पहले 15 दिन में क्या करिए कि आप 15 दिन में 15 मॉक मारिए। तो दोस्तों देखिए 15 दिन में अगर 15 मॉक आप लोग मार रहे हैं, दिन में कम से कम, देखिए दिन में कम से कम कोशिश करिए 2 बार मारने का, ठीक है, तो 30 मॉक आपके होते हैं। तो 30 मॉक में सबसे पहले आप लोग ये देखिए कि किस सब्जेक्ट है, ठीक है, उसमें कम मार्क्स आ रहे हैं और जिसमें सबसे कम आ रहे हैं उसका ये आप लोग चेक करिए कि किस टॉपिक से हम फंस रहे हैं। तो उस टॉपिक को आप लोग यूट्यूब पर सर्च करके और अच्छे से पढ़ सकते हैं। एसएससी के बहुत सारे आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। जैसे अब हम लोग मान लेते हैं कि मैथ का आप लोग क्वेश्चन बनाए, ठीक है, तो मैथ में 20 क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया, तो 20 में आपको मात्र यहाँ पे शुरू में मान लेते हैं आप बिगनर हैं, स्टार्टिंग किए हैं, तो आपको मान लेते हैं कि क्योंकि 10 मार्क्स या 8 मार्क्स तक तो नॉर्मली सभी बच्चे के आ जाते हैं, क्योंकि इसका क्वेश्चन बहुत ही बेसिक सा होता है, इतना आ रहा है। तो अब आप लोग ये देखिए कि किस सब्जेक्ट में आप लोग गलती कर रहे हैं। जैसे मान लेते हैं कि आप लोग गलती कर रहे हैं CI and SI में, ठीक है, तो आप लोग क्या करिए कि ये हर एक जो यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करवाया गया है किसी भी टीचर से, ठीक है, हम ज़रूरी नहीं बोलते हैं कि मेरे इस यूट्यूब चैनल से ही देखिए, किसी भी टीचर से आप लोग क्या करिए निकालिए और उस सब्जेक्ट, ये सब्जेक्ट सर्च करिए और बेसिक सा जो क्वेश्चन आता है 2 घंटे का आपका मैराथन किया करवाया जाता है, ठीक है, तो उसे आप लोग बस हर एक टाइप का एक एक क्वेश्चन देख लीजिए। मैथ बहुत ही इसका आसान रहता है, आप लोग बिल्कुल आसानी से उसके बाद क्या कर सकते हैं कि 14 से 15 क्वेश्चन अटैम्प्ट कर सकते हैं, वो भी ईजिली कम टाइम में। तो उम्मीद है कि आपको देखिए इस दोनों पार्ट में आप लोग को समझ में आ गया होगा। रीजनिंग जो देखिए इसका है वो बहुत ही सिंपल होता है। आप लोग जो मॉक मार रहे हैं, ठीक है, उसी का अगर आप लोग सॉल्यूशन सही ढंग से कर रहे हैं तो 110% उसी बेसिस पे आपके क्वेश्चन आने वाले हैं। रीजनिंग में तो बहुत सारे क्वेश्चन क्या करते हैं कि जो अच्छे शुरू से पढ़े वो तो 25 आउट ऑफ 25 मार देते हैं, लेकिन आप लोग बिगिनर हैं तो आप लोग क्या करिए कि इसका टारगेट 22 क्वेश्चन का लेके चलिए। तो देखिए इसमें से 22 क्वेश्चन आपके हो गए। अब नेक्स्ट बात करें तो देखिए एक जो यहाँ पे दिया गया कंप्यूटर आपके हो गए, ठीक है। उसके बाद इंग्लिश देखिए जो इसका है वो सिनोनिम एंटोनिम्स अभी अगर आप लोग रटना शुरू करते हैं तो आपसे नहीं हो पाएगा। आप लोग क्या करिए आराम से इसका PY previous year question paper निकालिए, ठीक है, उसमें जितने आपसे हो सकते हैं उतने याद कर लीजिए। और जो आप लोग क्या करिए कि जो मॉक मारेंगे PYQ का, उसमें से जो आपके क्वेश्चन नहीं बन रहे उसका आप लोग सॉल्यूशन देखिए, उस टाइप का 2-3 क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए। तो इंग्लिश देखिए ग्रामर का जो पार्ट होता है वो सबसे ईजी होता है, आपसे ईजिली बन जाएगा। लेकिन हाँ, हो सकता है इसमें आपके सिनोनिम्स एंटोनिम्स ये आपके छूट सकते हैं, क्योंकि इंग्लिश में थोड़ा सा देखिए शुरू से आपको मेहनत करना पड़ेगा। तो इसमें से देखिए इंग्लिश इसमें आपके 25 पूछे गए तो आप लोग मान के चलिए 18 नंबर, ठीक है। तो देखिए अभी भी आप लोग पास हैं। हम लोग क्या बताएं कि यहाँ पे अब देखिए एक जो मेन बचा हुआ है जनरल अवेयरनेस, ठीक है, GA, ये थोड़ा सा टफ होता है क्योंकि ये जो शुरू से बंदे तैयारी करते हैं उनका भी 10 नंबर आता है, जो लास्ट से तैयारी कर रहे हैं उनका भी 10 ही नंबर आता है। आप पूछिए कैसे, आप लोग PYQ निकालिए, ठीक है, बस उसी को आप लोग याद करिए तो आपके 10 से 11 नंबर भी आ रहे हैं या 12 नंबर भी, तो इनफ है आपके लिए। अब देखिए यहाँ पे काउंट करें तो मान लेते हैं इसमें 12 नंबर आपके आ गए, ठीक है।
मैथ में मान लेते हैं आपके 20 में से 14 से 15 नंबर नॉर्मली सभी के आ जाते हैं, ठीक है। जो अच्छे तैयारी कर रहे हैं उनका तो देखिए यहाँ पे आएगा 15 मार्क्स, यहाँ पे उनका मैथ में तो 19 या 20 आउट ऑफ 20 भी लाते हैं जो थोड़ा बहुत भी मेहनत कर रहे हैं। इंग्लिश में बात करें तो इंग्लिश में आपके मान लेते हैं यहाँ पे 15 मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है। तो इंग्लिश में सॉरी 18 मार्क्स, क्योंकि सिनोनेम एंटोनेम्स 4 होते हैं तो 21 और 2-3 नंबर मान लेते हैं इधर उधर से आपके गलती हो गया, तो 18 मार्क्स। जो पहले से तैयारी कर रहे हैं उनके 22 मार्क्स तक आ सकते हैं। अब बात करें यहाँ पे देख सकते हैं कि कंप्यूटर का, तो कंप्यूटर में देखिए ये 10 आउट ऑफ 10 ला सकते हैं, आप 9 ला सकते हैं। अब आप अपना ऐड करिए, ठीक है। अब आप क्या करिए, अपना ऐड करिए यहाँ पे, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका, यहाँ पे अगर आप लोग ऐड करते हैं तो 9 प्लस 8 आपके क्या हो जाएंगे 17, 17 प्लस 5 यहाँ पे क्या हो जाएगा 22, 22 प्लस 2 24, 4 का 4 कैरी 2, तो यहाँ पे देख सकते हैं 1 प्लस 2 प्लस 3, 3 2 5, तो आपके कितने होते हैं 54 मार्क्स। अब देखिए अगर इसका हम लोग ऐड करें तो यहाँ पे 54 हो गया। अब यहाँ पे देखिए 5 2 7 यहाँ पे, अब यहाँ पे बात करें तो 2 1 3, 2 5 1 6, 67। देखिए आपके यहाँ पे शुरू से बस लास्ट 15 डे में आपके 54 नंबर आ रहे हैं और उनका 67 नंबर, ठीक है। अब रीजनिंग का बच गया, तो रीजनिंग में देखिए वो 24 तक अटैम्प्ट कर सकते हैं जो पहले से तैयारी कर रहे हैं। आप लोग यहाँ पे बिल्कुल हम गारंटी लेते हैं, आप सिर्फ मॉक मार के जा रहे हैं तो आप लोग यहाँ पे 22 आसानी से गेन कर सकते हैं। तो 4 2 6 हो गया और 5 2 7 और 2 से 4 नंबर आपका नॉर्मलाइजेशन होगा तो 80 मार्क्स मान चलिए आपका सिलेक्शन 110% आपका इतने में हो जाएगा। और इनका आप लोग देख सकते हैं 81 आ रहा है, तो ये भी यहाँ पे क्या है पास है, 81 आ रहा है तो इनको 3 से 4 नंबर करेगा तो 85 हो जाएगा। तो आप लोग देखिए बाद में 15 दिन पढ़ के बिल्कुल आसानी से आप लोग क्लियर कर सकते हैं। आपसे बस हम यही बोलेंगे कि 15 दिन में जितना हो सकता है आप लोग अगर एक दिन में 3 हो सकता है तो 3 भी मॉक मारिए, 45 मॉक भी अगर आप लोग मार के जाते हैं तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता, इसकी हम गारंटी लेते हैं। तो उम्मीद है कि दोस्तों आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिली होगी। अगर कुछ डाउट्स हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।